हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने हमतुम व्लोग चैनल में और आज लेके आए हूं मैं आपके लिए एक और नया शांदार व्लोग और मुझे तो आप लोग जानते ही हैं मैं हूं गुल्षन यानि की जीके गुल्षन कुमार और मेरे साथ है मिश्टर पी के परवीन क तो अब हम जा रहे हैं रेवाडी रेवाडी दोस्तों हर्यान में एक डिस्टिक है और वहाँ पे बहुत ही खास जिगह है जो हमारे पूरे देश में कहीं नहीं है वह रेवाडी में है और वहम आपको दिखाएंगे महीं पर पहुंचके तो दोस्तों हम रेवाडी में तो दोस्तो फाइनली हम पहुंच गए है रेवाडी स्टीम लोको और यह है इसका इंट्रिगेट तो जैसे कि हम गुड़गाउं से चले थे तो लगबग हमारा डेड़ गंटे का सफर रहा है और कुछ ऐसा है यहां का व्यू और यह है दोस्तों यहां का टिकट काउंटर तो यह है कैंटिन एरिया दोस्तों और इसके इदर आजाता है रेवाडी स्टीम लोको और अब चलते हैं इसके अंदर किर संपी तो यह हैं आगाव को यह व्यांब यह दोस्तों पस्तों प्रवीश को यह आज़ पर आज़ आड़ागी टॉद। जैंपनी प्याव कि यूरिष्ट यह नहीं तो तो दोस्तों मैं आज आपको लेकिया हूं रेवाडी में जहां पर है लोको स्टीम शेर्ड हरिटेज और यह आप मेरे पिछे देख रहे हो फैरी कुएन जो कि बहुत ही फेमस सिर्फ पूरी दुनिया में पूरे हिंदूस्तान में सिर्फ एक ही है जो हमारे हिंदूस्तान में सबसे पहले ट्रेन चली थी वह यहीं इंजन था जिसने वह ट्रेन चलाई थी पहली ट्रेन आपको प कि अबहुक्र कि आपा ने एंदुदी की नए मैं दो ने पिंदीप्टी ने बातार्श सो दाज दो, कि लोगे मिनदीब है कि केस बातार फूरचर के आपड़ और रहा? मैं यह कोईलर यह थे ने रहा है यह कोईलर भीलेगां यहाद रहा है तो दोस्तों चाहे कितना ही जमाना बदल जाए लेकिन हमें अपने पुराने वक्त को नहीं भूलना चाहिए जैसे कि आपको पता है पहले भाप के इंजन चला करते थे कोईलो से उसके बाद डीजल इंजन आये और अब तो इलेक्ट्रिक ट्रेनिज दोड रही है चाहे हम स्मार्ट सीटे में रहते हों मैट्रोस देखते हों डेली लेकिन हमें अपना पुराना टाइम नहीं भूलना चाहिए और आज उसी पुराना टाइम को हम याद करने के लिए आपको लेके आये हैं लोको शेयर्ड स्टेम हरीटेज में यहां पर बहुत सारे पुराने पुराने इंजन खड़े हुए हैं जो सन 1853 में पहले ट्रेन चली थी वह भी है यहां पर फैरी कुईन फेमस इंजन है और यहां पर आपको बता दूं दोस्तों यहां पर बहुत सी मुवी की शूटिंग यहां पर अपने देश के इतिहास को जानने का मुखा मिलता है यहां से और जिनको जो ट्रेन लवर्स है उनके लिए तो यह खजाने से कम नहीं है यहां पर बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं बच्चों के लिए भी कई एक्टिविटीज हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे और उनका वियानन लेंगे यहां परो कि लिए टेंगैं Aa इनके ला बच्चों के लिटीजिजगा हैं च्रों मैदने लगदग प्राव मैंचन सख्तु मैंचन। कि अच्रों यह दोने दोल किन दोला सेटां तोली सी कि अचे कर पनाओल मा कुर फजयरा तैम हर भांद improve पहर उन्हुन थर Mega Horizon भीह एफ उन्हना कक जा जरूश गड़ आवान कि खासा भल्दीछफर के और भांद तो यारो यह मूवी तो आप सभी ने देखिये होगी सुल्तान और यह वो इंजन अकबर जिसमें सुल्तान मूवी में सल्मन खान ने इस से रेस की थी और बहुत पुराने पुराने इंजने दोस्तों और इनको देख के बस यही लगता है कि ना जाने इन्होंने देश के कितने चक्कर लगाए हैं कितनी यात्रागी है और आज यह इस म्यूजियम में इस हेरिटेज में हैं तो बहुत मेमोरिबल है इस सब चीजें खास तोर से उ इन्होंने ट्रेन में सफर किया है इन ट्रेनों में सफर किया है और जो रेलवे एंप्लोई रह चुकी है उस दोरान की तो दोस्तों यहां पर वैसे तो एंट्रे नहीं थी लेकिन मैंने आप लोगों पर दिखाने के लिए इन से बहुत रिक्वेस्ट की फाइनली यह मान गए और देखिए सूपर मिनी ट्रेन्स और सूपर मिनी ट्रेक्स हैं यहां पर चोटे-चोटे स्टेशन बनाए हुए है यहां पर देखिए जब दस जगह दोस्तों शोटे-चोटे ट्रैक बनाए हुए है और यह कोई मॉंबई का है कोई दिलिया का ट्रैक बना हुआ है कोई लखनौ का ऐसे-ईसे करके बहुत सारे बनाए हुए हैं बहुत प्यारी जगह है इसमें आम लोगों के एंट्री नहीं और यह हम पहुंच गया है यारो लखनाउ के रेल इस्टेशन पे मुस्क्राइब लखनाउ में हाँ और फाइनल हम पहुंच गया है दोस्तो दिल्ली के रेल इस्टेशन पे और ठीक इसके पीछे है लोटस टेमपल आपको दिखाते हैं भी यह देखिए दोस्तों रहादी शेड में सभी मूवी की शुटिंग हो चुकी है है यहां पे बहुत सारी मूवी शुटिंग होगी यहे दो जाल ठबतक करिजिए यहां पे और ये सारे इंजिनिया पे अवेलिबल है और अब हम चलते हैं घर की और तो दोस्तों आज को दिन खतम हो चला है और हम माने आपको को दिखाया है रेवाडी का लोकुस्टीम हरिटेज तो कैसा लगा आपको ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करें अगर आप वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें